Hello dear student, JEE Mains 2020 का एक क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा सा, इसको हम लोग डिस्कशन करने जा रहे हैं। Speed of a transverse wave on a straight wire. इस वायर का मास दिया हुआ है, एक स्ट्रेट वायर है, मतलब जहाँ आप ऐसे ऐसे मान लीजिए ये दो क्लैम्प्स हैं, इनके बीच में मैंने एक वायर लगा रखा है और इस वायर का जो है मास दिया हुआ है मेरे को सिक्स ग्राम एंड इसकी लेंथ दे रखी है मेरे को सिक्सटी सेंटीमीटर। और इस वायर का जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, अगर आप इस वायर को जूम करके देखते हैं, बड़ा करके देखते हैं, तो आपको पता चलेगा इसका जो क्रॉस सेक्शन है वो आपको वन मिलीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है। आ, इसके अंदर जो वेव की स्पीड है वो 90 मीटर पर सेकंड है। Velocity of wave is 90 metre per second and Young's modulus of the wire is 16 into ten raise to power 11 newton metre, newton per metre square. The extension of the wire over its natural length, तो इसके ऊपर जो एक्सटेंशन होगा वो कितना होगा, इसकी लेंथ में कितना चेंज हो सकता है, वो हमको फाइंड आउट करना है। तो कैसे किया जाए, जरा देखते हैं इस क्वेश्चन को। आपको पता है कि जो Young's modulus होता है उसका फॉर्मूला होता है F upon A L upon delta L. F तो जो है इसके अंदर लगने वाला फोर्स होगा, ए इसका क्रॉस सेक्शन एरिया वायर का, एल लेंथ है, Young's modulus. तो देखो Young's modulus मुझे दिया हुआ है, एरिया पता है मुझे, ओरिजिनल लेंथ पता है। अगर मुझे फोर्स पता चल जाए कि इस वायर में फोर्स कितना है तो मेरे पास एक्सटेंशन आ जाएगा। तो एक्सटेंशन बराबर हो जाएगा आपका F L upon A into Y. ये जो फोर्स है, इस फोर्स को निकालने के लिए मुझे क्लू दिया हुआ है, इसकी वेलोसिटी के बारे में सारी इंफॉर्मेशन है। तो आप लोग जानते हो कि किसी भी वायर के अंदर जो वेलोसिटी होती है, velocity of transverse wave, velocity of transverse wave in a wire या टॉट वायर, एक तना हुआ जो तार होता है उसके अंदर वेलोसिटी होती है रूट टी बाई म्यू। जहां पे जो टी होता है वो तो टेंशन होता है वायर में, एंड जो म्यू होता है it is mass per unit length, unit length के ऊपर मास। तो ये जो टेंशन है अगर मैं इसको फोर्स से रिप्रेजेंट करूं, क्योंकि ये फोर्स ही है और ये म्यू हो गया, दोनों तरफ स्क्वायर कर दिया जाए तो V square is equal to F upon mu आ जाएगा और यहाँ से फोर्स आ जाएगा मेरे पास में म्यू इंटू वी स्क्वायर। ठीक है, जो चीज़ मेरे पास नहीं थी वो मैंने निकाल ली दी हुई इन्फॉर्मेशन से। मेरे पास में डेल्टा एल का फॉर्मूला बन जाएगा F upon A L upon Y, और जो फोर्स है this is mu into V square L upon A Y. सबसे पहले हमको फॉर्मूला बनाना पड़ता है। ये जो म्यू होता है ये होता है आपका mass per unit length of the wire. तो वायर का जो मास है वो एम दिया हुआ है और लेंथ एल है, तो उसको मैंने एम अपॉन एल लिख दिया, V square L upon A into Young's modulus. Length से लेंथ कट गया और ये हो गया M V square upon A Y. तो सबसे पहले मैंने फॉर्मूला मेरा अरेंज कर लिया और अब तो सिंपल सा काम है, मुझे इसके अंदर वैल्यूज पुट करनी है। तो M V square upon A Y ये मेरे पास फॉर्मूला आया।
ये फॉर्मूला आया एक्सटेंशन का। जो वायर का मास है वो सिक्स ग्राम दिया हुआ है और वायर में जो वेलोसिटी है वेव की वो 90 मीटर पर सेकंड है। एरिया मुझे वन मिलीमीटर स्क्वायर दिया हुआ है और Young's modulus की value 16 into ten to power eleven newton per metre square है। एक बार मैं वैल्यूज कंफर्म कर लेता हूँ, 16 into ten to power eleven, ठीक है। बस अब तो कैलकुलेशंस का खेल रह गया। देखो अब सबसे पहले फॉर्मूला बनाया, दो फॉर्मूलाज को हम लोगों ने मैच किया इसके अंदर, फॉर्मूला फाइनल फॉर्मूला क्रिएट किया और जो वैल्यूज़ हैं उनको भी मेरे को एसआई सिस्टम में रखना होगा। तो उस ग्राम को मैंने किलोग्राम में चेंज कर लिया एंड ये 90 का स्क्वायर, 90 का स्क्वायर करोगे तो ये 8100 हो जाएगा। मिलीमीटर को जब आप मीटर में चेंज करोगे तो आपको पता है कि 1 millimetre is equal to ten to power minus three metre होता है एंड वन मिलीमीटर का स्क्वायर करोगे तो टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर का स्क्वायर हो जाएगा। इसे sixteen into ten to power eleven. अब देखो कैलकुलेशंस भी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। अब जैसे मेरे को एट वन जीरो जीरो को काटना है सिक्सटीन से, तो अगर ये एट्टी होता ना तो सोलह पंचे अस्सी होता है, तो ये एक अप्रॉक्सीमेट मैंने पाँच सौ बार काट दिया। सिक्स इंटू फाइव करोगे तो बच्चों ये हो जाएगा आपका तीन हज़ार into ten to power minus three, ये ऊपर वाला, ये जो माइनस सिक्स है जब ऊपर जाएगा तो प्लस सिक्स हो जाएगा और ये ten to power minus eleven. इसके तीन जीरो से ये माइनस वाला कट गया एंड सिक्स माइनस इलेवन का मतलब हो गया टेन की power minus five metre. Three into ten to power minus five metre मेरा इसका आंसर आया। तब एक्सटेंशन जो है वो three into ten to power minus five metre आया, लेकिन मेरे ऑप्शंस जो है वो मिलीमीटर में दिए हुए हैं तो मैंने इसको भी ब्रेक कर दिया। तो ये जो ये मिलीमीटर बन गया, तो ये three into ten to power minus two millimetre, तो मैं इसको ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री मिलीमीटर लिख सकता हूँ। And this is the final answer of this question. Okay, तो देखो कितना प्यारा प्यारा सा, कितना सुंदर सा सवाल था। और रियली ये प्रिपरेशन के लिए जब आप लोग किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं तो ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है। ओके, आई थिंक आपको बेनिफिट हुआ होगा इस क्वेश्चन से। कीप कनेक्टेड विद apg ki duniya. मैं arunprakashgaur हमेशा आपकी सहायता के लिए always ready. Love you so much and God bless.